अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है Azam और यहाँ पर आज आपके सामने मौजूद है LG inverter air conditioner। उसकी जो PCB है वो आपके सामने मौजूद है। तो इस PCB में AC में फ़ॉल्ट ये आ रहा था कि आउटडोर यूनिट का जो compressor है वो ट्रिप कर रहा था, लेकिन एरर जो है वो display पर कुछ भी शो नहीं हो रहा था। तो इसको अब हम चेक करने वाले हैं। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले आपको बता दूं कि हमने जो PCB Course लॉन्च किया है वो आपको डिस्काउंट पर मिल रहा है। पाँच हज़ार रुपये उसकी फ़ी है और आप उसको ऑनलाइन ही परचेज़ कर सकते हैं और उसको वॉच कर सकते हैं। ऑलमोस्ट दस घंटे का ये PCB Course है जिसमें आपको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स, इसके कंपोनेंट्स, टेस्टिंग मीटर के साथ PCB में लगे हुए और बाहर निकाल कर कैसे टेस्ट किए जाते हैं और एरर्स जो आते हैं उनको कैसे जो है आप फाइंड आउट कर सकते हैं कि एरर्स जो आ, आ रहा है कम्युनिकेशन का है या कौन सा है, और उसको आप कैसे स्टेप बाय स्टेप जो है PCB को टेस्ट कर सकते हैं। ये चीज़ें इसमें कवर की हुई हैं। तो जो भी दोस्त इसको परचेज़ करना चाहता है तो स्क्रीन पर कॉन्टैक्ट नंबर मौजूद है, इस कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट करें, राब्ता करें व्हाट्सएप, तो आप इनसे परचेज़ कर सकते हैं। इन्हें ऑनलाइन आपको पेमेंट करनी है और ये आपको कोर्स जो है वो सेंड कर देंगे। तो चलिए फ्रेंड वीडियो की तरफ आते हैं। यहाँ पर फ्रेंड जब हमने यहाँ पर इसकी PCB इंडोर यूनिट की, आउटडोर यूनिट की कस्टमर हमारे पास लेकर आया जब, तो इसको मुकम्मल यानी कि ऑन कर कर हमने चेक किया तो फॉल्ट जो है इसमें एरर तो कुछ आ नहीं रहा था, अभी वैसे की वैसे ही हमने इसको पैक कर दी है। तो फॉल्ट फिर क्या निकला, इसमें मोटर का फॉल्ट निकला। इसकी मोटर जो है वो आउटडोर यूनिट की, ये आउटडोर यूनिट की मोटर है, फ़ैन मोटर, तो ये काम नहीं कर रही थी, इसमें प्रॉब्लम है। इसकी वजह से जो इसका compressor है वो ज़ाहिर सी बात है जब कंडेंसर ओवर हीट होगा, compressor ओवर हीट होगा तो वो ट्रिप करेगा। कुछ मोस्टली तो AC जो है वो एरर दे देते हैं, फ़ैन मोटर ना चले या compressor ओवर हीट हो, ट्रिपिंग करे तो वो एरर दे देते हैं। लेकिन यहाँ पर इसके display पर जो है लाइट्स हैं, लेकिन लाइट्स भी बिलिंग नहीं कर रही थी जिससे हमें पता चले कि कोई एरर आ रहा है। बस ये फील जो कस्ट, कस्टमर ने देखा है वो ये देखा था उसने कि कूलिंग जो है वो नहीं प्रॉपर कर पा रहा था, जितनी देर चलता था AC तो कूलिंग करता था, लेकिन जब compressor ट्रिप कर जाता था, मतलब ट्रिपिंग प्रॉब्लम उसने देखी, तो वो इसको PCB को इंडोर यूनिट आउटडोर यूनिट की PCB को ले आया। तो जब हमने इसको टेस्ट किया तो स्पेयर मोटर हमारे पास मौजूद थी, हमने इसमें देखा कि फ़ॉल्ट तो कोई नज़र आ नहीं रहा। तो इसको मुकम्मल तौर पर हमने इसकी फ़िटिंग जो है कनेक्शन किए और इसकी फ़ैन मोटर जो है वो पहले ये वाली लगाई तो इसमें सेम वही फ़ॉल्ट था। हमने फ़ैन फ़ैन मोटर को जब चेंज किया तो इसमें जो है फ़ॉल्ट और फ़ैन मोटर ऑन हो गई और फॉल्ट और कोई नहीं निकला। और यहाँ पर स्पेयर एक हम टेस्टिंग compressor रखा हुआ था और compressor भी वर्क कर रहा है। तो ये आज की वीडियो थी, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी कि कुछ एसी ऐसे भी होते हैं जो कि एरर नहीं देते, फॉल्ट उनमें होता है, मतलब कोई भी एरर डिस्प्ले पर नहीं आ रहा होता, लेकिन प्रॉब्लम हो रही होती है, आउटडोर ट्रिप कर रहा है, चलता है, फौरी ट्रिप हो जाता है या एक आधे मिनट में ट्रिप हो जाता है या कुछ सेकंड चलता है ट्रिप हो जाता है। तो इस तरह के फॉल्ट्स भी आते हैं। तो PCB Course मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अगर आप PCB Course को कर लेंगे आपके लिए ये चीज़ें बहुत ही आसान हो जाएंगी समझनी, और क्योंकि उसमें स्टेप बाय स्टेप मैंने 10 घंटे का कोर्स है, स्टेप बाय स्टेप छोटी चीज़ों से लेकर बड़ी चीज़ों तक स्टेप बाय स्टेप जो है उसमें आपको क्लियर किया हुआ है। और वो PCB Course Paid है, आप ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर मिल रहा है, तो कॉन्टैक्ट करके अरसलान अली नेम है, इनसे आप राब्ता करें और कॉन्टैक्ट करके आप ये हमारा PCB Course जो है वो आप परचेज़ कर सकते हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।